श्री गनेश भोगरा धन्यवाद माननेश सभापती महुदे मुझे मांग संख्या 26 और मांग संख्या 13 पर बोलने का मुका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सबसे बेले में राजस्तान के लोगप्रियो मुख्यमंदरी अशो गेलोजी का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुख्यमंदरी 24 स्वास्त विमायोजना 5 लाग से बढ़ा कर 10 लाग किया दुरगटना योजना 5 लाग किया नीशूल के जांचे नीशूल के दवाईया कई जगे PSC कई जगे CSC और कोरोना काल में इतना बेहतरी प्रबंद किया राष्तान की सरकार ने मानने लोग पुरे मुख्यमंदर अशो गेलोजी ने उनका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ मैं मेरी विदान सभाई शेतर की बात करूँगा टेश्पी सेतर जन्जाती बहुली शेतरे डुंगपूर में सामाने चिकिस सला एक ही बड़ा हरीदेव जोसी सामाने चिकिस सला है इस चिकिस सला में कई डोक्टर अच्छे भी हैं कई श्टाप अच्छा भी है कोरोना में अच्छा काम भी किया है लेकिन कई डॉक्टर्स ने होस्पिटल में खाली हाधरी लगाने आते हैं उनका प्राइवेट क्लिनिक खोल रखा है और सरकारी दवाई का उप्योग करते हैं और परची जुम्रेट से उनको प्राइवेट क्लिनिक उनके बुलाते हैं और गरिबों से लुटा जा रहा है मैं मांग करना चाहता हूँ मंतरी जी से कि इसकी आप जाँच करवाएं और जो दो सी डोक्टर्स हैं उनके खिलाब कारवाई की जाएं और जो कॉरोना में जिसने अच्छा काम किया है मले वो डोक्टर्स हो मले नर्सो हो मले वाड़बोय हो उनको समानित भी किया जाएं मैं सबापती महोदै जी होस्पिटल में एक दो बार गया तो डोक्टर्स की सेटिंग होती है बाहर जो मेडिकल वाले होते हैं उनके बास जो यहां दवाई नहीं मिलती है वो इसी दवाई लिखते हैं तो पर्ची लेकर उसको जाना पड़ता है बाहर मेडिकल की दुकान पे और कई बार वहां मशीने खराब हो जाती है साथ-साथ दिन में सिटी इसकेन की मशीन खराब एकसरे मशीन खराब कोई जाचों की मशीन खराब यू करके सरकार की योजनाओं को फेल किया जा रहा है अधिकारी कर्मन चाहरों जारा सभापती महुदे जी मैं आपके माध्यम से मान्य मंद्री महुदे जी से मंद्री जी को बताना चाहता और वास्तिविक जो गरिब है उसको फाइदा मिले इस चिरंजिवी योजना से हमारे आधिवसी ट्राइबल बेल्ट में काफी फाइदा हुआ है लेकिन इस तरह किसे जो अधिकारी बेठे हुए है वो इस योजनाओं को इस लाप को गरिब तक नहीं पहुंचाना चाहते हैं समय में राइता ही निरहा दूर से जाता है कि गवरी वियुक्टर देखेंगे कि कोई स्टाइब मिलेगा रात को हस्पि Sectel में deixarृ नहीं मिलता है डोक्तर भी नहीं मिलते हैं मरीचपूरी रात परशान हो जाता है और कई बार घर बुलाते हैं रात को भी उनको फीज सईये दो दो हजार, तिन तिन हजार, तो तो उसका हाथ पकड़ेंगे, ऐसे इस्तिति है, मानने सबापति महुदय जी, तो ऐसे जो अधिकारी करमचारी जो डोक्टर्स जो भी हैं, इनके खिलाब कड़ी कारवाई होनी चाहिए, कई बार छोटी मोटी बीमारी होती है, उसके बाद भी कहते हैं का आपको रेफर करते हैं, उदेबूर जाओ, एमदाबाद जाओ, हिमबत नंगर जाओ, और वो कहां जाएगा, गरीबाद भी कहां जाएगा, वो जो मरेजियों के नहीं लगाकर, उनकी जो दवाईया हैं, दवाई में सप्लाई करने के लिए, वो हमारे जो मर प्रची बिल बना रहे हैं इसकी जाच होनी चीए और कारवाई होनी चीए संबंधी दिकारी से माननी सभापति महोदेजी हमारे टीएसपी में कई जोला चाप डॉक्टर बनके क्लिनिक खोल कर बैठे हुए हैं वहाँ पर कोई CMH को कोई काव उनके खिलाब कोई कारवाई नहीं हो रही है पता नहीं वो डिगरी कहां से लाए गावों में गरीबों को लूट रहे हैं केसी केसी दवाईया चड़ा रहे हैं कई बार ऐसी घटनाए होगी कई लोगों की मृतिवी हो गई और वो जोला पकड़ के लेके बाग जाते हैं एसी इस्तिती है तो माननी सभापती महोदे जी आपके माध्यम से मंद्री जी से कहना चाहता हूँ इसे जो जोला चाप डोक्टर हैं उनका क्लिनिक बंद किरा जाए और उनके खिलाब कानूनी करवाई की जाने चाहिए मैं दो मिनिट में समाप करिये प्लीज सर साथ मिनिट नहीं हुए साथ मिनिट दिये मुझे आज मिनिट कुछ सेकिंड हो गई आज मिनिट तो नहीं हुए सर मान्या सभापिती महोदे जे मैं कहना चाहूंगा गड़ी आउस की काम करेगी अरे सर पाल देवल सियसी का भवन निर्मान नहीं हुआ है और मजोला में पियसी का भवन निर्मान भी नहीं हुआ है मंत्री जी से कहना चाहूंगा कि पाल देवल में सियसी और मजोला में पियसी का भवन निर्मान जल्दी से जल्दी कराई जा में मंतरीजी से मांग करना चाहूंगा कि वहां ट्रोमा सेंटर खोले जाए और मोर्चरी में 45-45 किलोमेटर सामाने अस्पिताल आना पड़ता है किसी व्यक्तिकी मरत्य हो जाती है पी-एम कराने के लिए मोर्चरी जीरिण दोर अमिस्ता में उसकी मरमत कराई जाए उसकी पी-एम वा बिच्छी वड़ा ही इस होस्पिटल में हो यह मैं मंतरीजी से मांग करना चाहता हूं और उसी के साथ ही जो समीदा पर जो कार्मिक लगे हुए हैं जो प्लेस्मेंट एजेंसी से तो प्लेस्में में समायों जीत करने की करपा करें तो जिससे प्लेस्मेंट एजेंसी के अधिकरत नहीं कर कार्मिकों का अधिकार का अधिकारों का उनका हनन नहीं होए इसी के साथ मैं मानिय मंतरी जी मांग करूंगा जामिया उर्दू अलिगर्ट बोर्ट से उत्तिन अप्यूर्थों ने एन्म नर्सिंग भर्ती 2018 के 1041 अभिर्थों के आदेस 99 से जारी हो गए तो मैं मांग करता हूँ कि उनको 90 से आदेस जारी हो गए तो उनको जल्दी से जल्दी पोस्टिंग नहीं जाए इसी के साथ जी एन्म एन्म भर्ती 2013 के अभिर्थी कई समय से इंतजार कर रहे हैं उन्हों भी निउक्ति देने की मांग करता हूं मैं मानिया सभापति महोदे जी होमियोपेथिक चिकसाद दारियों के 656 नवीन पद सरचीत कर सम्विदा होमियोपेथिक चिकसाद को को नियमित किये जाने की पूर्जोर मांग करता हूं मैं सभापति करूंणा क्योंकि कि सियां हैं एक मिनिट स्वाप्ति हम कोहिए नहीं हो रहा है पेली बार बॉल। अब यह रहा है क। मैं मां ने सत्रे चाहिए आप कि आपकी अधिकारी जो करमचारी लगे हुए हैं वो हमारे जूठे मुकदमों में कई आदिवाइसी को फसा रखा है बले एक बोतल दो बोतल मिलता है उनके 10 10 15 15 बोतलों के जो मुकतमें लगाएं उन मुकतमों को वापिस लिया जाए और आदिवाइसी की संस्कृति प्रंपरा कल्चर हमारा वार है तुवार है कोई भी हमारे डूंडो सब है उसमें हमारे देशी उसको रखने का 12 बोतल 12 बोतल हमको रखने की छूट दी जाए बले आपकारी वाले अधिकारी आए बले पुलीस वाले आए हमारे आदिवाश्यों के खिलाब कोई मुकतमा नहीं बना जाए यह मैं सरकार से मांग करता हूं यह ममंतर जी से मांग करता हूं और हमारे सीम साबसे ही मांग गरता हूं और हमारे ट्यस पी सेत्र में जो अंगरे जी शराब की दुकाने को राखे है अगर वहाँ के खोल लूंद तो तो वहां का AST को भी आरक्षित दुकाने मिलनी चाहिए, अगर वास्तिविक में अंग्रेजी शराब वहां अगर दुकाने लगानी है, अगर सरकार की आय होती है तो, सबके सब बाहर क्या के हमारी जंता से लूटते हैं, एक एक हजार, दो दो हजार की दारू हम कहां से, आद हुए की दारू हम 12 बोतल हम को छूट दी जाए, हमारे शादी हो, मौत महरण हो, एक दूसरे को हम देते हैं, जैसे मेरे भाई की बच्चे की शादी है, तो मुझे पांथ बोतल देना पड़ता है, मेरे अगर अंकल की लड़के की शादी है, तो आमने सामने हम एक दूसरों को आदान परदान करते हैं, यह हमारी संस्क्रिक्ति है, यह हमारे रिवाज है, मैं मान करता हूँ कि ऐसे जूठे मुझे में जो लगाया है, पुलीस ने, आपकर इने, उसको वापस लिया जाए, मुने बोलने का मुका दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाज, जैहि सिरी राज कुमार रोत, सिरी मती सोबा चोहान